आज के video में सितारा मछली अथवा asterias और brittle star के बारे में संपूर्ण जानकारी चित्र सहित आपको समझाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा video लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सितारा मछली के बारे में समझ लेते हैं, यानी asterias के बारे में जान लेते हैं। तो सितारा मछलियां समुद्र की पथरीली सतह पर रेंगती हुई पाई जाती हैं और इनका शरीर चपटा तथा पेंटामरस होता है। यानी शरीर कैसा होता है, बॉडी कैसी होती है, चपटी होती है। और पेंटामरस का मतलब ये होता है पंचभागी होती है, यानी पांच भागों में इनका शरीर बटा होता है। और भुजाएं कितनी होती हैं, पांच। इसीलिए कहा गया है भुजाएं पांच होती हैं, यानी पांच लंबी लंबी सी भुजाएं होती हैं, सूंड जैसी भुजाएं इसमें निकली रहती हैं, जो oral surface of central disc से स्पष्ट रूप से भिन्नित नहीं होती हैं। मतलब इसमें जो asterias है इसके शरीर में एक अस्पष्ट केंद्रीय डिस्क पाई जाती है या सेंट्रल डिस्क पाई जाती है, तो उससे भिन्न नहीं होती हैं, अलग नहीं होती हैं। मुख से प्रारंभ होकर भुजाओं के सिरों तक पांच एम्बुलैक्रल खांचे होती हैं। मुख से लेकर के भुजाओं के सिरों तक, यानी जो भुजाएं हैं इनके अंतिम छोर तक पांच एम्बुलैक्रल खांचे पाई जाती हैं, पांच। और प्रत्येक एम्बुलैक्रल खांच के दोनों ओर या दोनों तरफ किनारों में ट्यूब फीट की दो कतारें होती हैं। जो हर एक एम्बुलैक्रल खांच है इसके दोनों किनारों पर, किनारे की तरफ ट्यूब फीट की दो कतारें होती हैं और इनके सिरे पर चूसक होते हैं। जो सिरे होते हैं चूसक होते हैं, वो चलने में सहायता करते हैं, चलन में हेल्प करते हैं। आपको बता दें कि शरीर की चपटी निचली सतह जो आधार तल की ओर होती है, जो शरीर की निचली चपटी सतह होती है जो आधार तल की तरफ होती है, वो अधर सतह कहलाती है या मुख सतह कहलाती है या ओरल सरफेस कहा जाता है। ओरल सरफेस जो आधार की तरफ होती है। और शरीर की जो ऊपरी सतह होती है, जो ऊपरा पृष्ठ सतह होती है जिसको पीठ कहते हैं, अपमुख सतह कहलाता है या एब ओरल सरफेस कहलाती है। और इस सतह पर असंख्य सूल होते हैं या गुलिकाएं होती हैं या ट्यूबरकुलीस पाई जाती हैं, ट्यूबरकुलीस। और जो गुलिकाएं होती हैं इनके चारों ओर बीच बीच में छोटी छोटी सी चिमटी के समान संरचनाएं होती हैं जिन्हें पेडिसिलरी कहते हैं, चिमटी की तरह से। और ये शरीर की सतह को साफ करने एवं सुरक्षित रखने में प्रयोग होती हैं। कहने का मतलब ये है कि जो इसका एबोरल सरफेस है इसमें अनियमित क्रम में बहुत छोटे-छोटे से कंटक पाए जाते हैं और उन कंटकों के बीच में डर्मल ब्रैंकियाई भी होते हैं, डर्मल ब्रैंकियाई। और केंद्रक के पास में गुदा द्वार भी होता है या एनस भी होता है। और जो इसका एब ओरल सरफेस है उस पर किन्हीं दो भुजाओं के बीच में एक मोटा सा वृक्काकार यानी किडनी शेप वृक्काकार मैड्रीपोराइट पाया जाता है, मैड्रीपोराइट। और पूरे शरीर पर मैंने बताया है कि पेडिसलरी जो होते हैं छितरे रहते हैं, बिखरे रहते हैं। और जल परिवहन तंत्र या water vascular system इसमें सुविकसित होता है। और ये सितारा मछलियां भोजन के रूप में प्रयोग की जाती हैं, लोग इनको खाते हैं और इनका कंकाल शुष्क पाउडर के रूप में कैल्शियम युक्त उर्वरक में काम आता है, सूखे पाउडर के रूप में कैल्शियम युक्त उर्वरक में। और सितारा मछलियां ओएस्टर का शिकार करती हैं, जो ओएस्टर होते हैं, पर्ल ओएस्टर जैसे मोती उद्योग वाले हैं, मोती वगैरह जो निकालते हैं, तो सितारा मछलियां ओएस्टर का शिकार करती हैं और मोती उद्योग को अत्यधिक हानि पहुंचाती हैं। यहीं पर अगर इनके शरीर भित्ति की बात करें, जो सितारा मछली है, जो asterias है, इसके बॉडी वॉल की बात करें तो asterias की शरीर भित्ति उपचर्म यानी एपिडर्मिस, डर्मिस और मस्कुलर लेयर तथा पेरिटल पेरिटोनियम से बनी होती है या भित्ति पेरिटोनियम से बनी होती है। जो इसकी बॉडी वॉल है वो कैसे बनी है? एपिडर्मिस से यानी उपचर्म से, डर्मिस से यानी चर्म से, मस्कुलर लेयर यानी पेशीय परत से और भित्ति पेरिटोनियम यानी पैराइटल पेरिटोनियम से बनी होती है। और जो इसकी एपिडर्मिस है वो सूलों को छोड़कर, कांटों को छोड़कर, कंटकों को छोड़कर शरीर की संपूर्ण सतह पर पाई जाती है, केवल सूलों पर नहीं पाई जाती है बस। और यह पश्चिमाभित स्तंभी उपकला कोशिकाओं यानी एपिथेलियल सेल्स की बनी होती है। किसकी? एपिथेलियल सेल्स की, जिसमें ग्रंथि कोशिकाएं होती हैं या ग्लैंड सेल्स पाई जाती हैं और तंत्रिका संवेदी कोशिकाएं भी पाई जाती हैं या न्यूरोसेंसरी सेल्स भी पाए जाते हैं। और आपको बता दें, एपिडर्मिस के नीचे फाइबरस कनेक्टिव टिश्यू यानी तंतुमय संयोजी ऊतकों का बना डर्मिस पाया जाता है। तंतुमय संयोजी ऊतक का बना डर्मिस होता है और इसके बाहरी भाग में अस्थिकाएं होती हैं, अस्थिकाएं जो अंतः कंकाल का निर्माण करती हैं, अंदर वाले कंकाल को बनाती हैं। अगर Starfish की आंतरिक संरचना की बात की जाए, internal स्ट्रक्चर की बात की जाए, तो Starfish में एक वास्तविक विस्तृत गुहा पाई जाती है, बड़ी सी गुहा पाई जाती है जिसे आंत्र गुहा कहते हैं या एंटेरोसील कहा जाता है, एंटेरोसील। अगर इसके पाचन तंत्र की बात करें तो Starfish में एक पूर्ण आहार नाल पाई जाती है। यह मुख, अपमुख यानी ओरल और एब ओरल अक्ष के साथ पाई जाती है और आहार नाल को मुख, ग्रसिका, आमाशय, आंत और गुदा में बांटा गया है। अगर इसके मुख की बात करें तो मुख पंचभुजीय होता है यानी पंचभुजीय छिद्र होता है और उसके चारों तरफ पेरिस्टोम पाया जाता है, पेरिस्टोम।
और यह माउथ पैपली जो होते हैं और मुख कंटक यानी ओरल स्पाइंस के द्वारा सुरक्षित रहता है, माउथ पैपली और ओरल स्पाइंस के द्वारा। और मुख और आमाशय के बीच में ग्रासिका पाई जाती है या आस्टियोफैगस पाया जाता है। और आमाशय अथवा स्टमस दो भागों यानी कार्डियक और पाइलोरिक में बटा होता है, कार्डियक और पाइलोरिक में। आंत यानी इंटेस्टाइन एक छोटी पांच भुजाओं की नली के समान होती है, पांच भुजाओं की नली के समान। और आंत का जो पिछला भाग होता है वो मलाशय कहलाता है या रेक्टम कहलाता है। अगर इसके जल संवहनी तंत्र की बात करें, water vascular system की बात करें, तो इकाइनोडर्म में एक विशेष प्रकार का जल संवहनी तंत्र पाया जाता है जिसे water vascular system या जल संवहनी तंत्र कहते हैं। और यह गमन में सहायता करता है अथवा लोकोमोशन में सहायता करता है। और Starfish की जो अपमुख सतह होती है, एक मोटी वृत्ताकार एक कैलकेरियाई प्लेट पाई जाती है जिसे प्रारंध्रक या मैट्रीपोराइड कहा जाता है, प्रारंध्रक या मैट्रीपोराइड कहते हैं, जिसमें लगभग 250 छोटे छोटे से रंध्र पाए जाते हैं, छोटे छोटे से रंध्र होते हैं जो रंध्र नाल से एक एम्पुली में खुलते हैं या तुम्बिका में खुलते हैं। एम्पुली को हिंदी में तुम्बिका कहा जाता है और एम्पुली से जुड़े रहते हैं या स्टोन कैनाल से जुड़े होते हैं। और एम्पुली एक एस के समान नली होती है, जो एम्पुली है या अश्वनाल है, एस के समान नली होती है जो मुख तल पर मुख के चारों ओर स्थित एक वलय नाल या रिंग कैनाल में खुलती है। यदि Starfish के श्वसन तंत्र की बात की जाए, रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात की जाए, तो श्वसन क्रिया मुख्यतया अपमुख सतह की ओर स्थित असंख्य चर्मीय क्लोमों के द्वारा होती है या डर्मल ब्रैंकियाई के द्वारा होती है, चाहे डर्मल ब्रैंकियाई कहो चाहे क्लोम्स कहो, इनके द्वारा होती है। अगर उत्सर्जन तंत्र की बात करें, एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें, तो विशिष्ट उत्सर्जी अंग नहीं पाए जाते हैं। अगर तंत्रिका तंत्र की बात करें, नर्वस सिस्टम की बात करें, तो तंत्रिका तंत्र जाल के रूप में पाया जाता है, जिसमें तंत्रिका तंतु यानी नर्व फाइबर और गुच्छिका कोशिकाएं यानी गैंग्लियन सेल्स पाई जाती हैं। और कुछ स्थानों पर ऊतक सांद्रित होकर स्पष्ट तंत्रिका रज्जुओं या नर्व कॉर्ड का भी निर्माण करते हैं, नर्व कॉर्ड। अगर इसकी ज्ञानेंद्रियों की बात की जाए, सेंस ऑर्गन की बात की जाए, तो पांच चमकीले व लाल रंग के नेत्र चिन्ह होते हैं या आई स्पॉट होते हैं, पांच। और तंत्रिका संवेदी कोशिकाएं स्पर्श संवेदी तथा घ्राण संवेदी दो प्रकार की होती हैं, स्पर्श संवेदी और घ्राण संवेदी। नेत्र चिन्ह प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन को ज्ञात करते हैं। अगर इनके रुधिर परिसंचरण तंत्र की बात करें, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें, तो Starfish में रुधिर परिवहन तंत्र परिरुधिर तंत्र या पेरीहेमल सिस्टम के अंदर बंद रुधिर तंत्र के द्वारा होता है या हीमल सिस्टम के द्वारा होता है। आपको लेक्चर में समझाया भी था। और रुधिर तंत्र जो होता है या हीमल सिस्टम जो होता है, ये प्रगुही तरल से भरी एवं परस्पर जुड़े कोटरों या नालों से बना होता है, नालों से। अगर इसके जनन तंत्र की बात करें, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें, तो Starfish एक लिंगी या यूनिसेक्सुअल जंतु है। कहने का मतलब यह है कि नर और मादा पृथक पृथक होते हैं, अलग अलग होते हैं। और Starfish में पांच जोड़ी जनन ग्रंथियां पाई जाती हैं, पांच जोड़ी। ये प्रत्येक भुजा के आधार में जठर निर्गमी अंध नालों और तालपादों की तुम्बिकाओं के बीच में या एम्पुली के बीच में एक एक जोड़ी स्थित होती हैं। वृषण और अंडाशय आकृति में समान होते हैं और शरीर में समान स्थान पर पाए जाते हैं। अगर Starfish का जीवन चक्र देखा जाए, लाइफ साइकिल ऑफ Starfish को देखा जाए, तो Starfish एक लिंगी जंतु है, लेकिन इसमें लैंगिक द्विरूपता नहीं पाई जाती है। एक लिंगी तो है, ऐसे प्राणी जो एक लिंगी होते हैं उसमें लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है, यानी नर और मादा को आप देखकर पहचान सकते हो। लेकिन जो Starfish होती है इसमें एक लिंगी तो जंतु हैं, अलग अलग तो शरीर में पाए जाते हैं नर जनन अंग और मादा जनन अंग, लेकिन उन्हें देखकर आप पहचान नहीं सकते हैं क्योंकि नर और मादा एक ही जैसे होते हैं। इसीलिए कहा गया है कि इसमें लैंगिक द्विरूपता नहीं पाई जाती है। और जनन क्रिया बसंत ऋतु में होती है। जनन क्रिया कब होगी? बसंत ऋतु में होती है। और परिपक्व अंडाणु तथा शुक्राणु समुद्र के जल में त्याग दिए जाते हैं। जो परिपक्व अंडा होता है, जो ओवम होता है और जो स्पर्म होते हैं, ये समुद्र के जल में निकाल दिए जाते हैं और वहां पर बाह्य निषेचन होता है इसमें, यानी external फर्टिलाइजेशन की क्रिया होती है। अंडाणु तथा शुक्राणु के केंद्रकों के संलग्न होने से युग्मनज बनता है या जायगोट बनता है, ये हम सभी लोग जानते हैं। निषेचन कैसे होता है? तो जब अंडा और शुक्राणु आपस में मिल जाते हैं तो युग्मनज बन जाता है या जायगोट बन जाता है, उसे ही निषेचन कहते हैं, जिसके चारों ओर एक कोमल निषेचन कला या फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन का निर्माण हो जाता है। और Starfish में अप्रत्यक्ष परिवर्धन यानी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट पाया जाता है। और इनमें निषेचित अंडा लघुपीतकी होता है, लघुपीतकी यानी माइक्रोलेसिथल होता है, माइक्रोलेसिथल। और विदलन क्लीवेज होता है, क्लीवेज पूर्णबंजी यानी होलोब्लास्टिक होता है, समान, अरीय और अनिर्धारित होता है। और विदलन के बाद ब्लास्टुला तथा सीलोब्लास्टुला बनता है, ब्लास्टुला और सीलोब्लास्टुला। और इसमें एम्बोलिक अंतर्वलन या एम्बोलिक इवेजिनेशन होता है, जिससे यह द्विस्तरीय गैस्ट्रुला में बदल जाता है। अंत में गैस्ट्रुला स्वतंत्र प्लावी लार्वा में परिवर्तित हो जाता है और धीरे धीरे करके Starfish बन जाती है। चलिए brittle star के बारे में जान लेते हैं। तो brittle star उथले व गहरे सागर के तल पर रहती है और ये मांसाहारी जंतु है जो क्रस्टेशियंस तथा तल की गाद में उपस्थित सूक्ष्म जीवों का सेवन करती है और रेंग कर चलती है, लेकिन भुजाओं की सर्पिल गतियों के द्वारा तैर भी सकती है और ऑटोटॉमी तथा पुनरुद्भवन की क्षमता अपार पाई जाती है। ऑफियोथ्रिक्स को स्पाइनी brittle star भी कहते हैं। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।